बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। जी क्या हाल चाल है आप सबका? आज मैं आपके साथ chickenshawarma bnany की रेसिपी शेयर करने लगी हूँ। तो बहुत ही आसान रेसिपी है और इसके अंदर मैं सारी चीज़ें आपको बताऊँगी। मायोनीज़ कैसे तैयार करती हैं और शवारमा की जो सॉस होती है वो कैसे इस्तेमाल करती हैं, वो सारी चीज़ें मैं आपको इसी रेसिपी के अंदर, इसी वीडियो के अंदर बताऊँगी। तो जल्दी से बनाना स्टार्ट करती हैं। सबसे पहले हम सॉस तैयार कर लेते हैं। यहाँ पे हमने ली है कुटी हुई लाल मिर्च, तो इसके अंदर हम डालेंगे चिली सॉस और साथ में डालेंगे थोड़ा सा सिरका। और ये दोनों सॉसेस मिला के इसको अच्छी तरह से मिक्स कर लेंगे ताकि जब तक हमारा शवारमा तैयार होना है ना, तब तक ये जो सॉस है बहुत ही ज़बरदस्त बन के तैयार हो जाएगी। तो इसको साइड पे करती हैं। तो यहाँ पे हम लेंगे लहसुन और अदरक, इसका पेस्ट बना लेंगे चिकन को मैरिनेट करने के लिए। और चिकन को मैंने सिरका लगा के अच्छी तरह से धो के साफ़ कर लिया है। यहाँ पे बोनलेस चिकन है। तो अब हम लेंगे दही। दही के अंदर हम डालेंगे लहसुन और अदरक का पेस्ट और इसके साथ हम डालेंगे कुटी हुई लाल मिर्चें। ये वाली, ये बीजों वाली मिर्चें होती हैं, इसको हम दरदरा मिर्च कहती हैं। तो इसके अंदर हम डालेंगे और साथ ही डालेंगे नमक हस्ब ज़ायका और इसके अंदर हम डालेंगे खुश्क धनिया पाउडर और अभी हम इसके अंदर डालेंगे लीमू का रस। पहले हमने दही तो डाला ही है, लेकिन मज़ीद टेस्ट लाने के लिए इसके अंदर हम लीमू का रस डालेंगे। लीमू का जो रस है ये मैंने स्टोर करके रखा हुआ था। इसकी रेसिपी जो है ना मैंने आपके साथ पिछले दिनों शेयर की है, उसका जो लिंक है वो मैं आपको डिस्क्रिप्शन में दे दूँगी, तो आप वो वाली वीडियो ज़रूर देखिएगा कि लीमू का जो रस होता है वो हम कैसे स्टोर कर सकती हैं। तो यहाँ पे हमने सारी चीज़ें इसके अंदर डाल दी हैं। तो इसको अच्छी तरह से मिक्स करके हम डालेंगे इसको चिकन के अंदर और चिकन के अंदर डाल के इसको अच्छी तरह से हम मिक्स करेंगे। और ये जो बर्तन है इसको भी हम साफ़ कर लेंगे कि सारा दही लगा हुआ है इसको हम अच्छी तरह से साफ़ करेंगे। तो यहाँ पे चिकन को अच्छी तरह से मिक्स करके तो इसको रखेंगे तकरीबन आधा से पौना घंटा या फिर एक घंटा तक। जितना ज़्यादा आप इसको मैरिनेट करने के लिए रखेंगे उतना ही ज़्यादा ये ज़बरदस्त बनेगा। तो मैंने इसको रखा था तकरीबन आधा पौना घंटा, क्योंकि बच्चों ने खाने थे शवारमे, तो मैंने ना जल्दी से इसको फिर ना इसके अंदर मैंने थोड़ा सा घी डाला था। आप चाहें तो ऑयल भी इस्तेमाल कर सकती हैं। तो यहाँ पे हम चूल्हे का जो फ्लेम है ना इस तरह से बिल्कुल स्लो रखेंगे और इसके ऊपर रखेंगे फ्राई पैन को, उसी फ्राई पैन को जिसके अंदर हमने मैरिनेट करके रखा हुआ था। तो इसका ना ढक्कन नहीं है तो मैं इसके ऊपर रख रही हूँ तवा। तवा जो कि मैंने बहुत ज़्यादा गर्म कर लिया था। और ये देखिए माशाल्लाह से चिकन हमारा बहुत ही अच्छी तरह से पक के तैयार हो रहा है। मज़ीद हम पाँच से दस मिनट और पकाएंगे ताकि इसका जो पानी है ना वो अच्छी तरह से खुश्क हो जाए। तब तक हम अपने शवारमे के लिए तैयार कर लेती हैं सलाद को। तो यहाँ पे मैं खीरे ले रही हूँ और साथ में ले रही हूँ बंद गोभी। तो आप अपनी पसंद की कोई भी सलाद इसके अंदर इस्तेमाल कर सकती हैं। गाजर हो गई, प्याज हो गया, जो भी आपको सलाद में पसंद है ना वो आप इसके अंदर डाल सकती हैं। और जो मैंने सॉस तैयार की थी उसी सॉस को हम थोड़ा सा सलाद के ऊपर लगाएंगे और अच्छी तरह से मिक्स करके रख देंगे ताकि इनका जो फ्लेवर है बहुत ही ज़बरदस्त हो जाए। और यहाँ पे चिकन जो है वो अच्छी तरह से टेंडर हो चुका है। वो वक्खरी गल है कि थोड़ा सा साइड से लग गया, इसको आप इग्नोर करें। तो ये देखिए आप हमारा जो चिकन है ना बहुत ही ज़बरदस्त जो है ना इसकी जो पीसेस हैं, बोटियाँ हैं, वो गल के तैयार हो चुकी हैं। तो इसकी हम रेशे रेशे कर लेते हैं इस तरह से। आप चाहें तो मोटे मोटे जो पीसेस होते हैं वैसे भी रख सकती हैं, लेकिन मुझे ना इस तरह से पसंद थे और मैंने काफ़ी ज़्यादा शवारमे बनाने थे, तो इसलिए मैंने इनके ना रेशे बना लिए हैं। और साथ ही मैंने मायोनीज़ भी तैयार कर ली है। मायोनीज़ बनाने की जो रेसिपी है ना वो भी मैंने आपके साथ पहले शेयर की हुई है, उसका लिंक भी मैं आपको डिस्क्रिप्शन में दे दूँगी, तो वो आप वो वाली वीडियो ज़रूर देखिएगा। मुकम्मल तफसील के साथ मैंने बताई हुई है। अगर मैं इसी वीडियो में बताती ना तो वीडियो लंबी हो जानी थी, तो मैंने सोचा कि वो वाली जो वीडियो ना उसका जो लिंक है मैं आपको डिस्क्रिप्शन में दे दूँगी। तो यहाँ पे हमारा शवारमे बनाने का सारा सामान जो है वो मुकम्मल तौर पे रेडी हो चुका है। तो अब मैं यहाँ पे ले रही हूँ ब्रेड। ब्रेड मैंने खुद ही घर में तैयार की है और ब्रेड कैसे तैयार करती हैं इसकी रेसिपी भी मैंने आपके साथ शेयर की हुई है, उसका भी लिंक जो है ना वो मैं आपको डिस्क्रिप्शन में दे दूँगी, तो आप वो वाली वीडियो लाजमी देखिएगा। उसमें भी मैंने ना shawarma bnany ki recipe बताई थी आपको, तो वो वाली जो वीडियो है ना वो आप डिस्क्रिप्शन में जाके जो लिंक है ना उसको ओपन करेंगे तो आपको वो वीडियो मिल जाएगी। तो उसमें कैसे ब्रेड तैयार करती हैं शवारमे की वो आप ज़रूर देखिएगा। तो यहाँ पे मैंने सबसे पहले लगाई थी मायोनीज़ और साथ में थोड़ी सी सॉस लगाई है। अभी इसके ऊपर लगाएंगे हम खीरे और बंद गोभी जो कि हमने तैयार की थी। तो इसके ऊपर डालेंगे चिकन को और इसके ऊपर थोड़ी सी मायोनीज़ और लगाएंगे क्योंकि बच्चों को मायोनीज़ ना बहुत ही पसंद होती है। तो यहाँ पे इसको अच्छी तरह से लपेट के इसके ऊपर लगाएंगे छोटी सी स्टिक ताकि ये अच्छी तरह से कवर हो जाए। और इसको करते हैं साइड पे और जल्दी से दूसरा shawarma बना लेते हैं। ये भी हम सेम इसी मेथड से बनाएंगे। तो इस तरह से हम सारे शवारमे जो है ना वो तैयार कर लेंगे। आप भी इस तरीके से बनाएंगे तो आपके घर वालों को और आपके बच्चों को ये शवारमे बहुत ही पसंद आएंगे, क्योंकि बाज़ार से इतने महंगे मिलती हैं। एक shawarma जो छोटा shawarma होता है वो 120-30 का मिलता है और जो बड़ा होता है वो 160 का, और जो सबसे बड़ा होता है वो 220-30 का मिलता है। तो यहाँ पे मैंने ना अपने बच्चों के लिए घर में खुद ही तैयार कर लिए थे और अक्सर जब बच्चे फरमाइश करती हैं तो मैं उनके लिए खुद ही घर में बना लेती हूँ, क्योंकि इनमें सारी चीज़ें जो होती हैं वो हेल्दी होती हैं बच्चों के लिए और इसमें कोई नुकसान भी नहीं होता। जो बाज़ार की होती है वो ब्रेड वगैरह का तो आपको पता ही है किस तरह से वो तैयार करती हैं, जो कि बाद में बच्चों की सेहत पे बहुत ही बुरा असर छोड़ती हैं और बच्चे जो होती हैं वो आए दिन पेट दर्द ये वो। तो इन सब चीज़ों से बचने के लिए बेहतर यही है कि ये सारी चीज़ें आप अपने बच्चों को ख़ुद घर में बना के दें, तो आप भी हैप्पी और बच्चे भी हैप्पी। तो यहाँ पे हम चेक करवाती हैं हारिस साहब को कैसे बनी है।
बहुत मज़े के, बहुत मज़े के, ये तो शहर वाले से भी ज़्यादा मज़े के हैं।
Thank you so much. पसंद आई आपको?
हम्म।
देखिए हमारे मुर्गे ने भी कह दिया कि बहुत ज़बरदस्त बनी है। <laughs> ज़ाहिर है चिकन shawarma है तो मुर्गे ने तो लाजमी बोलना था।
इस वीडियो पे जो पैसे आएंगे वो मेरे ही होंगे।
<laughs> ओके जी, हारिस कह रहा है कि इस वीडियो पे जो भी डॉलर्स आएंगे वो मेरे होंगे। ठीक हो गया बेटा, आप दुआ करो कि वीडियो वायरल हो जाए तो फिर ये सारे डॉलर्स ना आपके होंगे। चलें जी, मिलते हैं अगली वीडियो में, तब तक के लिए अल्लाह हाफिज़।
अल्लाह हाफिज़।